हेलो गाइस, स्वागत है आपके अपने चैनल समाधान स्टडी चैनल में। फ्रेंड्स, जैसा कि सभी साथियों को मालूम है कि हम लेटेस्ट अपडेट जो भी जॉब संबंधित जानकारी हो आपके सामने तुरंत अपडेट करते हैं, तो कृपया करके चैनल को लाइक कर दे और सब्सक्राइब कर दे। तो फ्रेंड्स, हम आपके सामने लेके हाजिर है gk का पार्ट, gk का पार्ट फर्स्ट। जैसा कि सभी साथी के कमेंट आ रहे थे, diploma and animal husbandry test वाले सभी साथी gk के लिए कमेंट कर रहे थे कि सर gk का वीडियो बनाइए। तो आपके लिए हम संविधान से संबंधित gk के क्वेश्चन लाए हैं जो कि डिप्लोमा एंड एनिमल हस्बेंड्री में टॉपिक है। तो हम आज आपको भारतीय राज्य व्यवस्था एवं संविधान से संबंधित क्वेश्चन कवर करवाएंगे जो कि gk के सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और डिप्लोमा एनिमल हस्बेंड्री में आने वाले हैं। तो हम ये आपका पहला पार्ट है, हम चार पार्ट में सभी क्वेश्चन आपको कवर करवा देंगे संविधान संबंधित, और भी आपके जो भी gk संबंधित क्वेश्चंस हो गए, जैसे भूगोल के क्वेश्चन हो गया, सभी कवर करवाया जाएगा आपको। बस वीडियो को लाइक कर दे और सब्सक्राइब कर दे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चन महत्वपूर्ण संविधान संबंधित जो कि आपके एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण हो गए। तो फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन आपके सामने है, बहुत ही शानदार और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपके सामने, भारतीय संविधान में कल्याणकारी राज्य की संकल्पना समाहित की गई है। प्रस्तावना में, मूल कर्तव्यों में, निर्देशक तत्वों में, मूल अधिकारों में। तो फ्रेंड्स, इसका सही उत्तर आपको बता दूं क्या होगा। जो भारतीय संविधान में कल्याणकारी राज्य की संकल्पना समाहित है वह आपके है नीति निर्देशक तत्व में। ओके फ्रेंड्स, हम अधिक से अधिक क्वेश्चन कवर करने की कोशिश करेंगे, इसलिए बने रहिए साथ में आप। सेकंड क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। चलिए सेकंड क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का एक संवैधानिक निकाय है? केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो, राष्ट्रीय खुफिया एजेंसी, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, भारतीय चुनाव आयोग। तो फ्रेंड्स, इसका सही उत्तर आपको बता दूं क्या होगा। आपका जो भारत का एक संवैधानिक निकाय है वह क्या है? भारतीय चुनाव आयोग। आपको ध्यान में रखना है। ये जो है केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो, राष्ट्रीय खुफिया एजेंसी या राष्ट्रीय मानवाधिकार, ये सब आपके हैं एक विधि संस्था है। ओके, आपको ध्यान में रखना है। चलिए थर्ड क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। थर्ड क्वेश्चन आपके सामने है, संसद बनता है संसद के दोनों सदनों से, संसद के दोनों सदन निर्वाचित तथा मनोनीत सदस्यों से, संसद के दोनों सदन तथा सदन के सभापति से, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स कमेंट करके आपको बताना है, इसका सही उत्तर आपको बता दूं मैं, उपयुक्त में से कोई नहीं। यहाँ पे कोई भी ऑप्शन सही नहीं दिया हुआ है, आपको ध्यान में रखना है। संसद बनता है लोकसभा से, ओके, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति से मिलके बनता है आपका संसद। ओके, यानी संसद के दोनों सदन और राष्ट्रपति से मिलके बनता है संसद, ये आपको ध्यान में रखना है। फोर्थ क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। फोर्थ क्वेश्चन आपके सामने है, राज्य की कार्यपालिका का प्रमुख होता है मुख्यमंत्री, राज्यपाल, मंत्रिमंडल, विधानसभा। आपको कमेंट करके बताना है, इसका सही उत्तर बता दूं आपको मैं, राज्यपाल। क्या होगा फ्रेंड्स, जो आपका राज्य की कार्यपालिका है उसका प्रमुख होता है राज्यपाल। वैसे ही केंद्र की कार्यपालिका का प्रमुख कौन होगा, तो आपका होगा प्रधानमंत्री। आपको ध्यान में रखना है। चलिए बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलिए पांचवा क्वेश्चन आपके सामने है, भारत के किस राज्य ने सर्वप्रथम पंचायती राज प्रणाली को लागू किया? वेरी वेरी आईएमपी क्वेश्चन, आपको इसका उत्तर बताना है। चलिए इसका सही उत्तर बता दूं आपको मैं, जो भारत के जो यानी सर्वप्रथम पंचायती राज प्रणाली लागू हुई थी वह राजस्थान में हुई थी। राजस्थान में लागू हुई थी, राजस्थान के नागौर जिले में, ये आपको ध्यान में रखना है। तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के समय ये लागू हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का सभापतित्व करता है भारत का राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष या उपराष्ट्रपति। तो इसका सही उत्तर आपको बता दूं मैं फ्रेंड्स, जो लोकसभा का अध्यक्ष होता है वह दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का सभापतित्व करता है, आपको ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, संघ और राज्यों के मध्य वित्तीय वितरण हेतु अनुशंसा प्रदान करने के लिए जवाबदेह निकाय है वेतन आयोग, वित्त आयोग, अंतर्राज्यीय परिषद, भारत का संविधान। तो इसका सही उत्तर बता दूं आपको मैं, इसका सही उत्तर होगा आपका वित्त आयोग। जो संघ और राज्यों के मध्य वित्तीय विवरण होता है, वितरण होता है, उसकी अनुशंसा का जो जवाबदेह होता है, है ना, जिम्मेदारी होती वह किसकी होती है, तो वित्त आयोग की होती है, फाइनेंशियल कमीशन की होती है, आपको ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में महिलाओं का राष्ट्रीय विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश में किस जगह स्थापित करना अभी स्वीकृत किया है? अमेठी में, रायबरेली में, लखनऊ में, नोएडा में। तो फ्रेंड्स कमेंट कीजिए आठवें नंबर के क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा। बता दूं फ्रेंड्स, इसका सही उत्तर आपका होगा रायबरेली में। और ये रायबरेली कहाँ है? तो उत्तर प्रदेश में है। आपको ध्यान में रखना है। जो केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में महिलाओं का राष्ट्रीय विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश के रायबरेली में स्थापित करना की घोषणा की है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन, अपनी कक्षा में मॉनिटर के चयन का आधार है प्रजातांत्रिक ढांचा, शारीरिक बनावट, व्यक्तिगत प्राथमिकता, बुद्धिमत्ता। तो नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन आपको कमेंट करके बताना है। बता दूं आपका इसका सही उत्तर होगा आपका प्रजातांत्रिक ढांचा। एक प्रकार से आप कक्षा में मॉनिटर का चयन करते हो तो ये प्रजातांत्रिक ढांचे के अंतर्गत आता है। चलिए टेंथ नंबर के क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम लोग। टेंथ नंबर का क्वेश्चन आपके सामने है। भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को निम्न में से किस देश के संविधान से लिया गया है? देखिए हमारे संविधान में अलग अलग देशों से जो है स्रोत लिया गया है संविधान में और एक मजबूत संविधान बनाया गया है। तो इसमें भारतीय संविधान में जो राज्य के नीति निर्देशक तत्व है वह कहाँ से लिया गया है? यूनाइटेड किंगडम से, संयुक्त राज्य अमेरिका से, आयरलैंड से या जापान से? तो बताइए आप लोग कहाँ से लिया गया है। तो बता दूँ आपको, आपका जो नीति निर्देशक तत्व लिया गया है संविधान में वह आपका लिया है आयरलैंड से, आपको ध्यान में रखना है। चलिए बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश अपने पद पर रहते हैं जब तक भारत का मुख्य न्यायाधीश मुख्य न्यायाधीश चाहे बासठ वर्ष की आयु होने तक, पैंसठ वर्ष की आयु होने तक या जब तक चाहे वह रह सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसका सही उत्तर बता दूं आपको मैं, जो भारत में यानी उच्च न्यायालय के न्यायाधीश होते हैं वह बासठ वर्ष की आयु के होने तक अपने पद पर बने हुए रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, राष्ट्रीय विकास परिषद का पदेन अध्यक्ष होता है जो एनडीसी कहते हैं, है ना। एनडीसी को सुपर संग, सुपर कैबिनेट की संज्ञा दी जाती है और आपको बताना है इसका जो पदेन अध्यक्ष होता है वह कौन होता है राष्ट्रीय विकास परिषद का। तो वित्त मंत्री होता है, गृह मंत्री होता है, योजना मंत्री या प्रधानमंत्री। तो फ्रेंड्स इसका सही उत्तर बता दूं आपको मैं क्या होगा, इसके जो पदेन अध्यक्ष होते वह प्रधानमंत्री होते। और अभी हाल ही में प्रधानमंत्री कौन है? नरेंद्र मोदी जी। तो एनडीसी के पदेन अध्यक्ष अभी कौन है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, आपको ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है थर्टीन नंबर का क्वेश्चन, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने भारतीय संविधान के किस प्रावधान को संविधान की आत्मा कहा था? संविधान की प्रस्तावना को, संवैधानिक उपचारों के अधिकार को, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों को या मूलाधिकार को? कमेंट कीजिए इसका सही उत्तर। बता दूं आपको मैं, जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी थे, संविधान के पिता कहा जाता है इन्हें, तो इन्होंने संविधान की आत्मा की संज्ञा दी थी किसे? संवैधानिक उपचारों के अधिकार को। एक एक क्वेश्चन महत्वपूर्ण है आप सभी के लिए जो डिप्लोमा एनिमल हस्बेंड्री का टेस्ट दे रहे हैं प्रवेश परीक्षा, और यह क्वेश्चन सभी एग्जाम के लिए भी महत्वपूर्ण है, तो आप इसे लर्न कीजिए। चलिए फोर्टीन नंबर का क्वेश्चन आपके सामने है। शिक्षा जो प्रारंभ में राज्य सूची का विषय था उसे समवर्ती सूची में स्थानांतरित किया गया। चौबीसवें संविधान संशोधन, पच्चीसवें संविधान संशोधन, बयालीसवें संविधान संशोधन, चौवालीसवें संविधान संशोधन। देखिए समय समय पे संविधान में कई संशोधन हुए और उनमें विभिन्न प्रकार की बातें जोड़ी गई। तो आपको क्वेश्चन में पूछा है कि शिक्षा जो प्रारंभ में राज्य सूची का विषय था उसे समवर्ती सूची में सम्मिलित किया गया, कौन से संविधान संशोधन के अंतर्गत? तो फ्रेंड्स इसका सही उत्तर बता दूं आपको मैं, जो इसे सम्मिलित किया गया है बयालीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत शिक्षा को समवर्ती सूची में सम्मिलित किया गया। बयालीसवां संविधान संशोधन आपको एग्जाम में पूछेगा कब हुआ था, तो ना आपको सन याद रखना पड़ेगा, इंपॉर्टेंट हो जाता है। उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था यह संशोधन। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। फिफ्टीन नंबर का क्वेश्चन, आपको सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन करवाया जा रहा है यहाँ पे। निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान का रक्षक माना जाता है? संसद, सर्वोच्च न्यायालय, राष्ट्रपति, उपयुक्त सभी। बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है और वेरी वेरी आईएमपी यहाँ एग्जाम में देखने को मिलेगा आपको। तो बता दूं आपको, जो भारतीय संविधान का संरक्षक कहा जाता है वह आपके सर्वोच्च न्यायालय को कहा जाता है, सुप्रीम कोर्ट को कहा जाता है, आपको ध्यान में रखना है। चलिए सिक्सटीन नंबर का क्वेश्चन, भारत में विधवा पुनर्विवाह कानून को मान्यता किस गवर्नर जनरल ने दी थी? लॉर्ड डलहौजी ने, कर्जन ने, लॉर्ड क्लाइव ने या लॉर्ड रिपन ने? बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है सिक्सटीन नंबर का। तो आप बता दूं, ये जो विधवा पुनर्विवाह एक्ट था उसको जो कानून की मान्यता दी थी वह किसने दी थी? तो फ्रेंड्स लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में इसको कानून की मान्यता दी गई थी, आपको ध्यान में रखना है। उन्नीस सौ छप्पन में यह कानून बन गया था। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। सेवेंटीन नंबर का क्वेश्चन है, स्वतंत्रता के लिए क्या अनिवार्य है? प्रतिबंध, अधिकार, विशेषाधिकार या कानून?
चलिए बता दूं आपको मैं, जो स्वतंत्रता के लिए अनिवार्य है वह है प्रतिबंध। ओके, प्रतिबंध होना चाहिए स्वतंत्रता के लिए। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है 18 नंबर का क्वेश्चन, जिला न्यायाधीश किसके नियंत्रण के अधीन होता है? राज्य सरकार के, उच्च न्यायालय के, उच्चतम न्यायालय के या राज्यपाल के? बहुत ही शानदार क्वेश्चन है और इसका कमेंट कीजिए आप लोग। चलिए सही उत्तर बता दूं आपको मैं, जो जिला न्यायाधीश होते हैं वह उच्च न्यायालय के नियंत्रण में होते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे फ्रेंड्स। चलिए 19 नंबर का क्वेश्चन आपके सामने है, सामाजिक न्याय का क्या अर्थ है? सभी को समान आर्थिक अधिकार मिलने चाहिए, सभी को समान राजनीतिक अधिकार मिलने चाहिए, जाति, नस्ल, रंग और लिंग आधारित सभी प्रकार का भेदभाव दूर होना चाहिए, सभी को धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार दिया जाना चाहिए। तो फ्रेंड्स कमेंट कीजिए, बता दूं इसका सही उत्तर होगा आपका सी, जाति, नस्ल, रंग और लिंग आधारित सभी प्रकार का भेदभाव दूर होना चाहिए, ये सामाजिक न्याय का अर्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है 20 नंबर का क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? हड़ताल का अधिकार, शोषण विरोधी अधिकार, समानता का अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। तो फ्रेंड्स बता दूं आपको मैं, हड़ताल का जो अधिकार है वह मौलिक अधिकार नहीं है। बाकी सब शोषण विरोधी अधिकार, समानता का अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, यह हमारे मौलिक अधिकार में शामिल है। और हमारे मौलिक अधिकार अभी कुल टोटल कितने हैं? छः मौलिक अधिकार हैं, जिनमें से पहले सात हुआ करते थे मूल संविधान में, अब छः बचे हैं। और जो सातवां है संपत्ति का अधिकार, उसे हटा दिया गया है। ये आपको ध्यान में रखना है। चलिए एक एक बातें यहाँ पे बताऊंगा आप लोगों को, बड़े बने रहिए वीडियो में अंतिम तक। भारत में प्रशासन की सबसे छोटी इकाई क्या है? जिला, राज्य, मंडल या ग्राम? बहुत ही प्यारा सा और सुंदर क्वेश्चन है, कमेंट कीजिए इसका। आपको बताना है सबसे छोटी इकाई कौन सी है। तो फ्रेंड्स बता दूं आपको मैं, सबसे छोटी इकाई आपकी क्या है? ग्राम है। सिंपल सा क्वेश्चन था और लॉजिकली क्वेश्चन था। चलिए बाईसवें नंबर का क्वेश्चन, राष्ट्रीय ध्वज आयताकार है, इसकी लंबाई का चौड़ाई से अनुपात है। आपको बताना है आपका जो नेशनल फ्लैग है, राष्ट्रीय ध्वज, उसका लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या है। तो फ्रेंड्स कमेंट कीजिए आप लोग, सभी को मालूम होना चाहिए। चलिए बता दूं, आपकी जो लंबाई और चौड़ाई का अनुपात है नेशनल फ्लैग का, वह है तीन बटे दो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, भारत में कौन सी प्रणाली है? संसदीय प्रणाली, राष्ट्रपति शासन प्रणाली, अर्ध राष्ट्रपति शासन प्रणाली, बहुव्यक्ति कार्यपालिका प्रणाली। 23 नंबर के क्वेश्चन का उत्तर कीजिएगा आप लोग। बता दूं मैं आपको, हमारी जो प्रणाली है वह कैसी है? संसदीय प्रणाली है भारत की।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने एक एक क्वेश्चन करवा देंगे जो कि एग्जाम में पूछे जाएंगे। राज्यसभा में भारत का राष्ट्रपति कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है? कमेंट कीजिए, राज्यसभा में भारत का राष्ट्रपति कितने सदस्य राज्यसभा में मनोनीत कर सकता है? चलिए इसका उत्तर बता दूं मैं आपको। जो राष्ट्रपति है वह राज्यसभा में कितने सदस्य? बारह सदस्य मनो, मनोनीत कर सकता है और लोकसभा में दो सदस्य मनोनीत कर सकता है। ये आपको ध्यान में रखना है। राज्यसभा में कितने? बारह सदस्य और यही लोकसभा में दो सदस्य। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का राजकीय चिन्ह है मछली, तीर धनुष, बैल या टाइगर। तो फ्रेंड्स बता दूं आपको मैं, जो उत्तर प्रदेश का राजकीय चिन्ह है वह आपका है फिश, मछली। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, प्रधानमंत्री होता है राज्य का प्रमुख, शासन का प्रमुख, राज्य तथा सरकार का प्रमुख, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स कमेंट कीजिए 26 नंबर का उत्तर। बता दूं आपको मैं, जो प्रधानमंत्री होता है वह पूरे शासन का प्रमुख होता है, आपको ध्यान में रखना है। यूपीए के अध्यक्ष है, चलिए यूपीए के अध्यक्ष है आपको बताना है अभी हाल ही में यूपीए के कौन अध्यक्ष है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे डॉक्टर मनमोहन सिंह है, प्रणब मुखर्जी या मीरा कुमार जी है। तो बता दूं आपको मैं, जो यूपीए है वह कांग्रेस से संबंधित है। ओके, आपको ध्यान में रखना है, जो कांग्रेस की पार्टी है वो यूपीए के तहत आती है और जो बीजेपी की पार्टी है वो एनडीए के तहत आती है। तो यहाँ पे अभी जो यूपीए के अध्यक्ष है हाल में जो कांग्रेस के अध्यक्ष होंगे, यानी कांग्रेस के अध्यक्ष अभी सोनिया गांधी जी है, तो यूपीए के अध्यक्ष भी सोनिया गांधी जी होंगे। आपको ध्यान में रखना है 27 का उत्तर। ओके, बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, अराजकतापूर्ण तथा क्रांतिकारिता अपराध कानून 1919 को लोकप्रिय रूप में जाना जाता है। Rowlatt Act, Pitt's India Act, Indian Army Act या इल्बर्ट बिल। तो फ्रेंड्स इसका सही उत्तर आपको बताना है। बता दूं आपको मैं, जो 1919 में हुआ था रोलेट एक्ट हुआ था, अराजकतापूर्ण तथा क्रांतिकारिता अपराध कानून रोलेट एक्ट कहा जाता है। और 1919 को 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड भी हुआ था, ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, युद्ध घोषित करने हेतु कौन विधिकतः सक्षम है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, लोकसभा, संसद। चलिए 29 नंबर का क्वेश्चन का सही उत्तर बताना है। तो फ्रेंड्स बता दूं आपको मैं, किसी भी प्रकार का जो युद्ध घोषित करना है वह कौन कर सकता है, कौन सक्षम है, तो आपके राष्ट्रपति सक्षम है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
बता दूं ये सभी question diploma in animal husbandry वालों के लिए करवाया जा रहा है, जो कि सभी साथियों के कमेंट आ रहे थे कि सर gk का पार्ट कब करवाओगे, तो आपके लिए लेके आ गए हम और बने रहिए आप लोग। चलिए आपके सामने थर्टी नंबर का क्वेश्चन है, बयानबे संविधान संशोधन के साथ कितनी नई भाषाएं संविधान की आठवीं अनुसूची में जोड़ी गई थी? तो फ्रेंड्स आपको कमेंट करना है, दो जोड़ी गई थी, पाँच या चार या तीन। तो बता दूं आपको मैं, जो मूल संविधान में आपके भाषाएं थी कितनी थी फ्रेंड्स, ये भी आपको ध्यान में होना चाहिए। चलिए थर्टी नंबर के क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा? चार भाषाएं आपकी जोड़ी गई थी बयानबे संविधान संशोधन के साथ, है ना। अभी आपके जो मूल संवि-, अब आपके वर्तमान संविधान में कुल टोटल लैंग्वेज है वह कितनी है? ट्वेंटी फोर लैंग्वेज है, आपको ध्यान में रखना है। अब बढ़ते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष का वेतन क्या होता है, आपको बताना है कमेंट करके। चलिए इसका सही उत्तर बता दूं मैं, एक लाख पच्चीस हजार इनका वेतन होता है, ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आंग्ल भारतीय समुदाय का प्रतिनिधित्व करने के लिए राष्ट्रपति द्वारा इस समुदाय से कितने लोगों को मनोनीत किया जाता है? चलिए बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है और शानदार क्वेश्चन है, कमेंट कीजिए इसका। चलिए बता दूं फ्रेंड्स मैं आपको, आंग्ल भारतीय समुदाय के प्रतिनिधित्व करने के लिए राष्ट्रपति जो है दो सदस्य को मनोनीत कर सकता है, आपको ध्यान में रखना है। चलिए भारत की प्रथम महिला गवर्नर कौन थी? श्रीमती सरोजिनी नायडू, श्रीमती विजयालक्ष्मी पंडित जी, सुचेता कृपलानी या श्रीमती सन्नो देवी। कमेंट कीजिए थर्टी थ्री नंबर के क्वेश्चन का। बता दूं इसका सही उत्तर आपका होगा सरोजिनी नायडू जी आपकी प्रथम महिला गवर्नर थी, आपको ध्यान में रखना, भारत की। ओके, और आपको मात्र यह क्वेश्चन पूछ ले कि प्रथम महिला गवर्नर कौन थी, तो वो थे एनी बेसेंट जी, आपको ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अस्पृश्यता की समाप्ति का संबंध है अनुच्छेद सोलह से, अनुच्छेद सत्रह से, अनुच्छेद अठारह या अनुच्छेद उन्नीस से। तो इसका सही उत्तर होगा फ्रेंड्स, अस्पृश्यता की जो समाप्ति है वह है अनुच्छेद सत्रह से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किन राज्यों में उन्नीस सौ उनसाठ में सर्वप्रथम पंचायती राज को लागू किया गया था? राजस्थान और आंध्र प्रदेश में, राजस्थान कर्नाटक में, आंध्र प्रदेश गुजरात में, तमिलनाडु राजस्थान में। तो फ्रेंड्स थर्टी फाइव नंबर के क्वेश्चन का सही उत्तर होगा आपका, बता दूं मैं, जो पंचायती राज सर्वप्रथम उन्नीस सौ उनसाठ में लागू किया गया था वह किया गया था राजस्थान और आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने थर्टी सिक्स का, तिहत्तरवां भारतीय संविधान संशोधन संबंधित है केंद्र राज्य संबंध से, सर्वोच्च न्यायालय की शक्तियों से, निर्वाचन आयोग की शक्तियों से, पंचायती राज प्रणाली से। तिहत्तरवां संविधान संशोधन। तो फ्रेंड्स थर्टी सिक्स नंबर का उत्तर बता दूं, इसका सही उत्तर होगा आपका पंचायती राज प्रणाली से। तिहत्तरवां संविधान संशोधन आपका संबंधित था पंचायती राज प्रणाली से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है शारदा अधिनियम, वेरी वेरी आईएमपी, अंतर्गत लड़कियों एवं लड़कों के विवाह की न्यूनतम आयु कितनी वर्ष निर्धारित की गई थी? जो शारदा एक्ट बना था आपका, उसके अंतर्गत लड़कियों एवं लड़कों की विवाह की न्यूनतम आयु कितनी डिसाइड की गई थी, ये आपको बताना है। तो बता दूं इसका सही उत्तर क्या होगा, चौदह एवं अठारह वर्ष। लड़, लड़कियों की आयु चौदह वर्ष डिसाइड की गई थी और लड़कों की अठारह वर्ष डिसाइड की गई थी शारदा एक्ट के अंतर्गत। आपको ध्यान में रखना है, एग्जाम में पूछेगा ही यह क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन बता दूं मैं आपको, भारत में मौलिक अधिकार प्रदान किए जाते हैं दलितों को, आदिवासियों को, सामान्य भारतीय नागरिकों को, उच्च जातियों को। मौलिक अधिकार किन को प्राप्त किया गया जाता है? तो फ्रेंड्स आपको बता दूं मैं इसका सही उत्तर क्या होगा, जो मौलिक अधिकार है वह सामान्य भारतीय नागरिकों को प्रदान किया जाता है, क्योंकि मौलिक अधिकार सभी के लिए बनाए गए हैं, सभी नागरिकों के लिए बनाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन से भारत के संविधान में शोषण के विरुद्ध अधिकार का भाग होने के रूप में विचार किए गए? मानव के दुर्व्यापार और बलात् श्रम का प्रतिषेध, अस्पृश्यता का अंत, अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण, कारखाने और खान में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध। आपके सामने ऑप्शन दिए गए हैं, आपको सही ऑप्शन चूज करना है। तो फ्रेंड्स बताइए आप लोग इसका सही उत्तर क्या होगा। तो बता दो फ्रेंड्स, यहाँ पे दो बातें सम्मिलित की गई है, कौन सी? तो फ्रेंड्स एक तो मानव के दुर्व्यापार और बलात्श्रम का प्रतिषेध और एक है कारखाने और खान में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध। चलिए, यानी सी नंबर का ऑप्शन आपका सही होगा। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है फोर्टी नंबर का क्वेश्चन, पीडीएस गरीब लोगों को सब्सिडी आधारित दरों पर अनाज और अन्य आवश्यक वस्तुओं के वितरण का एक माध्यम है। इस शब्द का पूर्ण रूप क्या है? जो पीडीएस है, गरीब लोगों को जो सब्सिडी आधारित दरों पर अनाज और अनावश्यक वस्तुओं, आई मीन आवश्यक वस्तुओं के वितरण का एक माध्यम है। इस शब्द का आपको फुल फॉर्म बताना है। तो फ्रेंड्स इसका फुल फॉर्म क्या होगा, चलिए देखते हैं। इसका फुल फॉर्म होगा public distribution system. Very very IMP, आपको ध्यान में रखना है पीडीएस का फुल फॉर्म क्या है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सी एजेंसी सभी भारतीयों को अनन्य पहचान पत्र उपलब्ध कराती? भारतीय निर्वाचन आयोग, विदेश मंत्रालय, महाराष्ट्र सरकार, सीमा सुरक्षा बल, उपयुक्त में से कोई नहीं। 41 नंबर का क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, आप सभी साथियों को मालूम होना चाहिए। जो आपके पहचान पत्र है वह उपलब्ध कराती है, वोटर आईडी जिसे आप कहते हो, और चुनाव में आप वोट डालने के लिए यूज़ करते हो, भारतीय निर्वाचन आयोग के द्वारा आपको प्रदान किया जाता है। इसका उत्तर ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम। संविधान सभा के निम्नलिखित सदस्यों में से कौन कम्युनिस्ट विचारधारा के थे? के Kamaraj, Deshbandhu Gupta, H C Mukherjee, Somnath Lahiri. तो फ्रेंड्स कमेंट कीजिए 42 नंबर का क्वेश्चन। तो इसका सही उत्तर बता दूं आपको मैं, जो आपके कम्युनिस्ट विचारधारा के व्यक्ति थे, है ना, संविधान सभा के, वह थे सोमनाथ लाहिड़ी जी। आपको ध्यान में रखना है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, मार्च 2013 में कौन से उच्च न्यायालय अस्तित्व में आए हैं? चलिए तो बता दूं आपको मैं 43 नंबर का सही उत्तर क्या होगा, कौन से उच्च उच्च न्यायालय है जो 2013 में अस्तित्व में आए थे? तो फ्रेंड्स ये है आपका त्रिपुरा, मेघालय और मणिपुर, ये तीनों ही जो है उच्च न्यायालय अस्तित्व में आए थे। आपको ध्यान में रखना है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। 2013 में तीन उच्च न्यायालय अस्तित्व में बनाए गए थे, त्रिपुरा, मेघालय और मणिपुर का। वैसे ही अभी हाल ही में 2020 में, जो 2019 में है आपकी कौन सा उच्च न्यायालय आपका आया है अस्तित्व में, तो वो है आपका अमरावती, आंध्र प्रदेश का, आपको ध्यान में रखना है। चलिए अब टोटल आपके पास कितने, देखो भारत में कुल कितने हाई कोर्ट है, ये क्वेश्चन पूछा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अब कितने हाई कोर्ट हो गए हैं आपको ये भी ध्यान में रखना है। अभी जो है ये ऑप्शन आप सुधार लीजिएगा, यहाँ पे अब हाई कोर्ट बढ़ चुके हैं। 44 नंबर का क्वेश्चन, पहले 24 थे लेकिन अब 25 हो चुके हैं, क्योंकि जो अमरावती है नया बना है, नया हाई कोर्ट बना है, तो आपको ध्यान में रखना है। अब 25 हाई कोर्ट है। चलिए 45 नंबर का क्वेश्चन देखेंगे। 45 नंबर का क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में से किस पदाधिकारी को संसद के सदस्य नहीं होने पर भी उसे संबोधित करने का अधिकार है? भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त को, भारत के मुख्य न्यायाधीश को, attorney general of India, solicitor general of India, है ना। तो किसे अधिकार प्राप्त है आपको बताना है संसद को संबोधित करने का। निम्नलिखित में से किस पदाधिकारी को संसद के सदस्य नहीं होने पर भी उसे संबोधित करने का अधिकार है, यानी वह संसद संसद का सदस्य नहीं है फिर भी वह उसे संबोधित कर सकता है संसद का। तो ऐसा कौन सा सदस्य है जिसे यह अधिकार प्राप्त है, तो आपको ध्यान में रखना है।
अटार्नी जनरल ऑफ इंडिया, जिसे महान्यायवादी कहते हैं, महान्यायवादी कहते हैं, इन्हें यह अधिकार प्राप्त है। वह संसद के सदस्य नहीं है फिर भी वह संसद को संबोधित कर सकते हैं। चलिए 46 नंबर का क्वेश्चन आपके सामने है। यह कौन निर्णय करता है कि अमुक विधेयक धन विधेयक है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष, राज्यसभा के सभापति। देखिए सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपको करवाए जा रहे हैं, आप बने रहिए वीडियो में और बिल्कुल आपको करवाया जाएगा। चलिए तो बता दूं इसका सही उत्तर आपका होगा लोकसभा का अध्यक्ष डिसाइड करता है कि जो अमुक विधेयक है वह धन विधेयक है। ओके, चलिए 47 नंबर का क्वेश्चन, भारत में अभियुक्त को दी गई फांसी की सजा को निरस्त करने का अधिकार किसे प्राप्त है? प्रधानमंत्री को, राष्ट्रपति को, उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को, मानवाधिकार को। तो फ्रेंड्स 47 नंबर का उत्तर आपको बता दूं मैं, आप इसका राष्ट्रपति होगा सही उत्तर। बता दूं किसी भी प्रकार की फांसी की सजा हो उसको निरस्त करवाना हो तो आप राष्ट्रपति के पास क्षमा याचिका दायर कर सकते हो। आपने देखा होगा अभी जो किसी भी प्रकार के केस होते हैं न्यायालय में और उन्हें फांसी की सजा सुनाई सुना दी जाती है तो वो क्षमा याचिका दायर करते हैं राष्ट्रपति के पास। ओके, बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, पंचायती राज व्यवस्था में स्थानीय स्वशासन की व्यवस्था कैसी होती है? ग्राम, ब्लॉक, जिला और राज्य स्तर पर चार स्तरीय व्यवस्था, ग्राम, ब्लॉक और जिला स्तर पर तीन स्तरीय, ग्राम ब्लॉक स्तर पर द्विस्तरीय, ग्राम स्तर पर एक स्तरीय। तो फ्रेंड्स यहाँ पे पंचायत जो हमारे भारत में पंचायती राज व्यवस्था में स्थानीय स्वशासन की व्यवस्था की गई है वह कैसी है? तो बता दूँ आपको, हमारे यहाँ जो पंचायती राज प्रणाली है वह कैसी है। तो फ्रेंड्स हमारे यहाँ जो पंचायती राज व्यवस्था की गई है वह त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की गई, ग्राम, ब्लॉक और जिला स्तर पर। ओके, आपको ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है सूचना का अधिकार। सूचना का अधिकार, मूल अधिकार, विधिक अधिकार। चलिए ये क्वेश्चन इस PDF में पूरा नहीं आ पाया है, देखते हैं हम आगे। ओके, आपको ध्यान में रखना है। चलिए जो सूचना का अधिकार है वह कैसा अधिकार है आपको बताना है। 49 नंबर का क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स आपको बता दूं मैं, जो सूचना का अधिकार है वह आपका कैसा अधिकार है, इसका सही उत्तर पहले बता देता हूं मैं आपको। चलिए जो आपका सूचना का अधिकार है वह आपको ध्यान में रखना है, विधिक अधिकार है यानी कानूनी अधिकार है, आपको ध्यान में रखना है। अब 50 नंबर के क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे।
चलिए फ्रेंड्स, फिफ्टी नंबर का क्वेश्चन आपके सामने है। फिफ्टी नंबर का क्वेश्चन है आपके सामने, लोकतंत्र जो डेमोक्रेसी शब्द है वह किस भाषा से लिया गया है? बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। स्पेनिश से, फ्रेंच से, यूनानी से या डच से? तो फ्रेंड्स बताइए आप लोग किससे लिया गया है। तो फ्रेंड्स आपको ध्यान में रखना है, आपका जो डेमोक्रेसी शब्द है, लोकतंत्र शब्द है, वह यूनानी भाषा से लिया गया है। तो फ्रेंड्स यह थे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्वेश्चन जो कि संविधान से संबंधित थे, और यह आपका पार्ट फर्स्ट था। आपके सामने पार्ट सेकेंड भी लाया जाएगा जल्दी जल्दी ही संविधान का, और सभी gk संबंधित पार्ट आपको कवर करवाए जाएंगे। Thank you. स्वागत है आपका पुनः समाधान स्टडी चैनल में।